नमस्कार दोस्तों, हम कर रहे हैं मेटल कटिंग में टेलर टूल लाइफ इक्वेशन, यानी कि दोस्तों जब कटिंग स्पीड बढ़ाते हैं तो जो टूल होता है हमारा उसमें भी वियर एंड टीयर बढ़ जाता है और उसकी लाइफ घट जाती है। आ, इसका अपोजिट अगर कहें तो अगर कटिंग स्पीड कम करेंगे तो वियर एंड टीयर टूल में कम होगा और उसकी लाइफ बढ़ जाएगी। इस चीज़ पे दो जो कंक्रीट इक्वेशन दी है टेलर साहब ने, टेलर टूल लाइफ इक्वेशन के नाम से जानी जाती है वो मशीनिंग में। आ, उसी से दोस्तों उसी का उपयोग करके हमें दो टूल दिए हुए हैं और हमें इसमें से सिलेक्ट करना है कि किस पर्टिकुलर स्पीड के बाद हमें टूल ए प्रेफर करना चाहिए टूल, या किस पर्टिकुलर स्पीड के बाद हमें टूल बी प्रेफर करना चाहिए। तो दोस्तों आइए क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या कहता है। A mild steel workpiece is being machined by two different tools A and B under identical machining conditions. The tool life equations for these tools are tool A and tool B. ये जो है दोस्तों VT की पावर 0.31 इक्वल टू 40.3, यही दोस्तों Taylor Taylor tool life equation है। ये टूल ए और टूल बी की दी हुई है हमें, where V and T are in metre per second and second. Velocity जो है हमें मीटर पर सेकेंड में दी हुई है और जो इसकी लाइफ है वो हमें सेकेंड में दी हुई है। हमें बताना है determine the cutting speed above which tool B will give better tool life. किस कटिंग स्पीड के बाद दोस्तों टूल बी की बेटर लाइफ होगी। दोस्तों एक कंसेप्ट होता है ब्रेक इवन पॉइंट का, जो हम इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में पढ़ते हैं, जिसमें ना प्रॉफिट होता है ना लॉस होता है। उसी का उपयोग यहाँ करेंगे कि at break even point both the tool have same life. दोस्तों ये जो दोनों टूल है at BEP break even point both tools have same life, और दोनों की सेम लाइफ दोस्तों इक्वेट कर देंगे। यहाँ से टी को हम अलग कर लेंगे, ये और टी, इसका टी और इसका टी दोनों का बराबर कर लेंगे, तो ये क्या हो जाएगा 40.3 अपॉन वी, और इसकी जो पावर 0.31 है उधर जाएगी तो 1 अपॉन 0.31 हो जाएगी। इसी प्रकार टूल बी के लिए भी करेंगे दोस्तों। ब्रेक इवन पॉइंट पे दोनों ही टूल की सेम लाइफ होगी, टूल ए और टूल बी। 43.3 अपॉन वी की पावर 0.31, 1 अपॉन 0.31। इसी प्रकार टूल बी का 89.5 अपॉन वी की पावर 1 बाई 0.43 दोस्तों यहाँ से हम वी कैलकुलेट कर लेंगे तो हमें वो क्रिटिकल स्पीड मिल जाएगी जिसके अबव जो है हम टूल बी को प्रीफर करेंगे और जिससे बिलो टूल ए को प्रीफर करेंगे। आप चेक भी कर सकते हैं दोस्तों, क्रॉस चेक भी कर सकते हैं उसके बिलो कोई स्पीड रख करके दोनों टूलों में, और जो लाइफ आएगी दोस्तों वो आपकी ये इक्वेशन को सेटिस्फाई करती है कि नहीं। ये मैं आपको होमवर्क देता हूँ।
वी को दोस्तों एक तरफ हमने कर लिया और इस कांस्टेंट वाले टर्म को एक तरफ कर लिया, इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेंगे। ये दोनों ही दोस्तों वी है, ये 2.33 ऊपर जाएगा तो 0.9 हो जाएगा वी, वी की पावर 0.9 इक्वल टू, इसको हमने सॉल्व के लिए 5.47 और 0.9 इधर जाएगा वन अपॉन ज़ीरो पॉइंट नाइन, तो हमें जो वो क्रिटिकल स्पीड मिल गई दोस्तों 6.6 metre per second. Below 6.6 metre per second tool A gives better tool life. और ये आप चेक करके देखिए दोस्तों, आप 6 मीटर 5 मीटर पर सेकेंड रख करके देखिए, दोनों इक्वेशन जो टूल की दी हुई है। Above 6.6 metre per second tool B gives better tool life. तो इस हिसाब से दोस्तों हम प्रीफर करेंगे, अगर हमारे पास दो टूल है तो हम कौन सा टूल किस स्थिति में उपयोग करें दोस्तों। आशा करते हैं आपको मज़ा आया होगा। धन्यवाद। हमने सीखा टेलर टूल लाइफ इक्वेशन से सिलेक्शन ऑफ टूल। धन्यवाद।